लेटस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले है जबकि 17 लोग घायल हो गए राजपाल के के पाल और एम त्रिवेंद्र सिंग रावट ने दुरगटना पर दुख जताया साथ ही सी एम ने मृत्कों के आश्रितों को दो लाख व घायलों को 50,000 रुपए की मदद की घोशना की 40 सी टर बस में 31 लोग सवार थे छे घायलों को एरली फिकर रिशिके शेम्स अस्पताल भेजा गया है हादसे की खबर सुनते ही जिलादिकारी सोनिकाव एससपी योगेंद्र रावत पहुँचे पहुँच गए वहीं आपदा प्रबंधन टीम घटना के देड़ घंटे बाद घटना स्थल पर पहुँची आपदा की टीम देर से पहुँचने पर लोगों में रोश है स्थानिय लोगों और पुलिस ने घायलों को खाई से बाहर निकाला घटना सुबह करीब 8 वजे की है घटना यहाँ पर जगे काफी संकरी है और आलवेदा रोड का कारे भी इसका प्रमुख कारण माना जा रहा है संकरी सड़क पर कालक मियंतरन खो बैठा और बस करीब 300 मीटर गहरी खाई में जागिरी गेजर जौन होने के बाद भी इस ओर ध्यान नहीं दिया गया गंभीर घायलों को हेलिकाप्टर की मदद से रिशिकेश एमस्वा हिमालियन अस्पताल जौली ग्रांट भेजा गया है मुख्यमंतरी त्रिवेंद्र सिंग रावत ने चमबा उतरकाशी मोट अमार के केरगनी के पास बस दुरगटना पर गहरा दुख प्रकट किया है मुख्यमंतरी ने जिला प्रशासन को ततकाल राहत बच्चाव कारे करने वा घायलों के उपचार की विवस्था सुनिश्चित करने के निर्देश दिये है उन्होंने मुख्यमंतरी लगातार जिलादिकारी से अपडेट ले रहे है उन्होंने घटना की मजिस्ट्रेट जाज के निर्देश दिये है मुखंमद आसिप त्रत्रमो आजम निवासी नगीना बिजन और जहें इंद्र सिंग 26. पुत्र गंभीर न्क्षस है निवासी नगेड पटी जुआ थोलधार तेहरी धनेटा 32. पत्नी विशाल निवासी के रन स्वीट शोप उतर काशीर नूबर सिंग 27. पुत्र सुबन सिंग निवासी कंजी सोड तेहरी नसुबर न देवी 60. पत्नी नूबर सिंग निवासी कंजी सोड तेहरी रदयाल सिंग 43. पुत्र युद्वीर सिंग निवासी नेताला उतर काशी लप्रमोद 28. पुत्र ललित लाल निवासी कोटी कमांद तेहरी ग्विनोद 32. पुत्र ब्रहम सिंग निवासी मुजडा मुजब फरनंगर उत्तर प्रदेश यराम सिंग पुत्र सो बत सिंग निवासी चेनियाली सोड उत्तर काशी